बाई जिन्दगी में आपने सबसे बड़ा पाप क्या किया है इंजिनेरिंग में एडमिशन लिया था मैंने क्या? और उससे भी बड़ा पाप मैंने मेकनिकल इंजिनेरिंग में एडमिशन लिया था बाई इंजिनेरिंग से क्या प्रॉब्लेम है आपको? आज मैं तुझे बताओंगा अपनी दुख भरी दास्ता तुझे पता है, 12 तक में इतना तो जान गया था कि कंप्यूटर और IT में गया तो नौकरी नहीं मिलेगी मेकैनिकल और सिविल में गया तो छोकरी नहीं मिलेगी बेंचो जाए तो जाए कहा फिर हमारे चाचा मामा या मौसी का आइंच्टाइन बेटा पता नहीं कहा से प्रकट हो जाता है खुद के चारपाद सब्जेक बैक होते है और हमें साला देगा कि बाई मेकैनिकल में जा बहुत सकोप है सकोप, ये सकोप शब्ट सुनकर बात ही खतम हो जाती है हमारे घर वालों को सकोप सुनकर तो ऐसा लगता है जैसा आपना बेटा अंबानी बनेगा चोकरी गई भाड में तुझे तो मेकैनिकल इंजिनेरिंग ही लेना है भोजडी का खुद तो डूपता है हमें भी साथ में ले जाता है माकसम उस मुच्छड गांडू को मैं जिन्दगी में कभी माफ नहीं करूँगा तुझे पता है हम मेकैनिकल और सिविल वालों को लड़की के नाम पर एक बूडी प्रोफेसर मिलती है सिर्फ हमारे जिन्दगी में सिर्फ लॉंडे लिके होते हैं लॉंडे रात को सपने भी हमें लॉंडे पढ़ने लगे अब जो लोग आईटी और कम्प्यूटर में जाते उन में से 90% लोगों को घंटा पता नहीं होता कि बिल गेट्स और माइक्रोसफ्ट क्या है कल मैं एक कंप्यूटर के लॉंडे से पूच्छा व्याज रेश्मा कोने रेश्म्या हाँ वह दूसरी माली बैंच पर बेटतै यह ना काले बाल काली आखे कालीर बस बस और दीपा दीपा हाँ वो गन्या की आइटम है ना काली आखे काले बाल काली अच्छा बिल गेट्स सर अभी बाहर गए है आएंगे थोड़ी देर में तेरी भेन का माइक्रोसोफ्ट मारा काली आखे काले बाल जा जाके अपना मुझ काला कर ले दुनिया में सबसे बहतरीन एक्जाम को ही देता है तो वो हमारे इंजिनियर एक्जाम का टाइम टेबल तीन महें पहले ही आ जाता है फिर भी हमारा इंजिनियर रात के बारा बज़े फोन करके पूछेगा भाई पेपर कौन साइकल बारवी तक हमारे पैरेंट्स पूछते थे कितने परसेंटेज आए 80 या 90 और अब पूछते कितने बैक लगे 2 या 4 बेंचोत मैंने कॉलेज की इतनी फी नहीं भरी होगी जितनी एक्जाम फॉर्म की भरी है एडमिशन के टाइम हर कॉलेज हमें बताएगा के हमारे पास बड़ी-बड़ी मल्टिनेशनल कमपनीज आती है गूगल, फारारी, मर्सडीज फिर लास्ट येर को हमको पता चलता है कि उन्होंने हमारा गंदा वाला चूटिया काटा है मर्सडीज दिखा कर रिक्षा फिटिंग का जॉब मिलता है वो भी पूरे 300 बच्चों में से सिर्फ 3 बच्चों को बाकी बचे 297 बच्चों का फ्यूचर पोपट लाल के लंड जैसा लटकता रहता है इंजिनेरिंग के हर क्लास में तुझे एक चीज जरूर देखने को मिलेगी जिसमें क्लास के सारे बच्चे क्लास बंग करके छुट्टी लेकर घर जाते सिवाए एक मच्चर की गांड की ये भोजडी का वो मच्चर होता है जो इंसानों का नहीं मच्चरों का खुन पियेगा एसा मच्चर अपने आपको टॉपर बताता है इनको और्गेजम केसे होता है पूछो तो इट इस डिफाइंड एस से स्टार्ट करेंगे सुहाग रात के दिन भी पूरी प्रोसीजर रटा मारके जाएंगे ये लोग पेंचो दिये न्यूटन और आइंस्टाइन कहां मिलेंगे बात अमेरिको दुनिया के करोडो बच्चों की खोलकर मारी इन महाचुतियों ने ये दो लोग इंजिनियर्स के शाकाल और मोगैंबो है इनसे बड़ा कोई दुश्मन नहीं इंजिनियर्स का पहला ये न्यूटन अबे भोसर पपू पेर से सेब सर पर गिरा तो खा लेता या गान में डाल देता वो उपर से नीचे क्यों गिरा ये जानना जरूरी था क्या है गान में उंगली करने के आदत जाती नहीं इनकी सेब नहीं नारियल गिरना चाहिए ता नारियल बेंचो तो वही मर जाता जान चुटती फिर आया ये यहां बच्चों को ठीक से ABCD बोलनी नहीं आती ये बंदर उसके इक्वेशन बनाता है E is equal to MC square बराबर इंजिनेरी is equal to Mark E 2 वो भी दो बार पता नहीं इस assignment का invention किस गज़े की गान ने किया सालों से यही होता आ रहा है assignment पर assignment पर assignment पर assignment पर assignment पर assignment पर assignment मिलती रही है लेकिन ये समझ मैंने या रहा बेंचों दिया assignment लिख क्यों रहे है हम student submission के लिए अपनी नींद बेच कर college आते है और ले जाते है तो सिर्फ assignment लड़कियों ने अपने ball, sorry ball, अपना make-up यहां तक कि अपना boyfriend भी बेच डाला और उन्हें भी मिला तो सिर्फ assignment महीनों सालों प्रोफेसर के केबिन के चकर काट का student खुद बन जाते है एक assignment और उन्हें भी मिलते है तो सिर्फ एक assignment control भाई, control, सनी दियोल आ रहा है भाई बाबा? हाँ वच्छ मेरी engineering पूरी हुई है, आगे क्या करू? ये इसके लिए भी एक चटाई डाल रहे है, अपनी विराद रिकाए